दोस्तों आपको हमारी ऐप VISHNU ECONOMICS SCHOOL पर economics से रिलेटेड 250 कोर्सेज मिलेंगे जो कि डिफरेंट डिफरेंट University के economics ऑनर्स और एम economics के कोर्स Syllabus के अकॉर्डिंग है। इसके अलावा UGC NET का Syllabus हम आप बच्चों को प्रोवाइड कराते हैं, यूपीएससी economics ऑप्शनल का, इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज के। इसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट स्टेट बोर्ड में पीजीटी economics की जो वैकेंसी निकलती है उनके भी हम Syllabus प्रोवाइड कराते हैं। तो ये सारे के सारे कोर्स आपको हमारी ऐप VISHNU ECONOMICS SCHOOL में मिलेंगे। साथ हम आप बच्चों को एक नया टॉपिक स्टार्ट करा रहे हैं जिसका नाम है मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल। तो दोस्तों मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल के ऊपर हम दो वीडियो बनाएंगे, जिसमें से पहली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल में आईएसएलएम और बीपी कर्व को डेरिवेट किया जाता है। दूसरी वाली वीडियो में मैं आपको effectiveness of monetary policy and fiscal policy के बारे में बात करूंगा। तो वो वीडियो तो प्राइवेट रहेगी, तो इससे आपको रिक्वेस्ट है कि आप हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें ताकि आप हमारी प्राइवेट वीडियो को भी एक्सेस कर सकें। तो देखिए मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल का जो विकास है वो 1962 के दशक में हुआ। दो अर्थशास्त्री थे, आर ए मुंडेल और जे एम फ्लेमिंग, इन दोनों के द्वारा किया गया। बेसिकली जो मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल है वो आईएसएलएम मॉडल का विस्तार है। तो अगर आपने आईएसएलएम मॉडल नहीं पढ़ा है तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी आपके लिए समझना, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप एक बार आईएसएलएम मॉडल को जरूर पढ़ लें ताकि आपको समझना आसान हो। तो ये एक तरीके का आईएसएलएम मॉडल का एक तरीके से एक्सटेंशन है, विस्तार है, क्योंकि जो आईएसएलएम मॉडल है वो क्लोज इकोनॉमी में लागू होता है, जबकि जो मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल है वो उस आईएसएलएम का ओपन इकोनॉमी में किस तरीके से यूज किया जाता है उसको एलोबरेट करने के लिए बनाया गया है। तो इसमें समझने वाली बात यह है कि ये इस बात की जानकारी देता है। देखिए अंडरलाइन करने वाली बात को अपने दिमाग में रख लीजिएगा कि आईएसएलएम मॉडल हमें बता क्या रहा है वो हमें पता ही है, लेकिन जो मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल है वो हमें क्या बताता है वो भी तो जानना जरूरी है। तो वो हमें क्या बताता है, वो बताता है कि जब पूंजी की पूर्ण गतिशीलता पाई जाती है तब स्थिर और लोचशील विनिमय दर प्रणाली में राजकोषीय और मौद्रिक नीति की प्रभावशीलता क्या है। यानी कि जब फुल्ली कैपिटल मोबिलिटी है, यानी कि एक देश से दूसरे देश में पूंजी जाने में किसी तरीके की दिक्कत नहीं है, तब जो हमारी राजकोषीय नीति है और जो हमारी मौद्रिक नीति है उसमें से कौन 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 सी नीति प्रभावशील है। दो केस लिए, एक तो स्थिर विनिमय दर प्रणाली के केस में कौन सी प्रभावशील है और लोचशील विनिमय दर की प्रणाली में कौन सी प्रभावशील है। तो बच्चों कुछ मान्यताएं आप एक बार देख लीजिए, उसके बाद मैं अपने टॉपिक को डिस्कस करता हूं आप बच्चों के साथ में। सबसे पहला है छोटी मुक्त अर्थव्यवस्था है तथा पूंजी की गत, पूर्ण गतिशीलता है, यानी कि स्मॉल ओपन इकोनॉमी है। देखिए स्मॉल ओपन इकोनॉमी का मतलब क्षेत्रफल से नहीं है, स्मॉल ओपन इकोनॉमी का मतलब ये नहीं है कि देश बड़ा है या छोटा। स्मॉल ओपन इकोनॉमी का मतलब है कि एक देश को तब हम स्मॉल मानते हैं जब वो वर्ल्ड इंटरेस्ट रेट को इन्फ्लुएंस नहीं कर पाए। यानी कि मान लीजिए भारत है, हम एजम्पशन लेके चल रहे हैं बच्चों कि भारत की मनी की सप्लाई के द्वारा हम वर्ल्ड इंटरेस्ट रेट को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। तो इस केस में India is a large large country case. और अगर हम ये एज्यूम कर लें कि इंडिया का जो मनी सप्लाई है वो इंडिया के रेट ऑफ इंटरेस्ट को चलो इन्फ्लुएंस कर लेगा, लेकिन वर्ल्ड इंटरेस्ट रेट को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता, तो इसका मतलब हम बात कर रहे हैं स्मॉल ओपन इकोनॉमी की। तो हम अपने एग्जाम्पल में घरेलू कंट्री और विदेशी कंट्री दो को मानेंगे। घरेलू कंट्री इंडिया हो गई, विदेशी कंट्री अमेरिका हो गई। और हम ये मान के चल रहे हैं कि India is a small open economy, यानी कि हम यहां पे ये मान के चलेंगे जब अपना मॉडल डेवलप करेंगे कि इंडिया किसी भी तरीके से जो विदेशी इंटरेस्ट रेट है उसको इन्फ्लुएंस नहीं कर सकती है। ये बात आपको दिमाग में रखनी है। इसके अलावा पूंजी की में पूर्ण गतिशीलता पाई जाती है। पूंजी में पूर्ण गतिशीलता का मतलब है कि जिस जगह इंटरेस्ट रेट ज्यादा होगा वहां पे पैसा आएगा। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाने का प्रयास करूं बच्चों, तो मान लीजिए आर जो है वो इंडिया के रेट ऑफ इंटरेस्ट को दिखा रहा है और आर स्टार अमेरिका के रेट ऑफ इंटरेस्ट को दिखा रहा है। तो अगर R more than R star है तो इसका मतलब विदेशी पूंजी देश में आएगी, और अगर R less than R star less than R star है तो विदेशी पूंजी देश से बाहर चली जाएगी। और ये प्रक्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक कि आर और आर स्टार बराबर नहीं हो जाते। बिल्कुल सिंपल सी बात है। यानी कि अगर देश के अंदर इंटरेस्ट रेट ज्यादा है तो पूंजी आएगी, देश के अंदर इंटरेस्ट रेट कम है तो पूंजी बाहर चली जाएगी। इतनी सी बात आपको याद रखनी है। इसके अलावा आय आयात आय का धनात्मक फलन है, यानी कि आय के बढ़ने से आयात में वृद्धि होती है। निर्यात जो है वो आय का बाहरी कारकों से प्रभावित होता है, यानी कि आय बढ़ने से निर्यात बढ़ता है, ऐसा नहीं होता। विदेशी पूंजी घरेलू पूंजी दर से अधिक संवेदनशील है, यानी कि विदेशी पूंजी जो है वो घरेलू ब्याज दर से अधिक संवेदनशील है, मतलब विदेशी पूंजी अधिक संवेदनशील है। इसका मतलब अगर घरेलू ब्याज दर बढ़ेगी तो विदेशी पूंजी जल्दी से आ जाएगी, विदेशी घरेलू ब्याज दर घटेगी तो विदेशी पूंजी बाहर चले जाएगी। ये हम एजम्पशन लेके चल रहे हैं। तो यहां पे आप एक विनिमय दर की कंसेप्ट है, आप एक बार समझ लो तो अच्छा ही आप बच्चों के लिए बाद में यूज होगा। एक होती है वास्तविक विनिमय दर, एक होती है नामित विनिमय दर। वास्तविक विनिमय दर का क्या मतलब है? वास्तविक विनिमय दर का मतलब है कि जो हमारी नॉर्म, देखिए मैं आपको समझा देता हूं, आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा समझना। इसको मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूं और यहां समझा देता हूं, ठीक है। देखिए, हाँ, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि रियल एक्सचेंज रेट जो होती है, रियल एक्सचेंज रेट ये होती है nominal exchange rate into P upon P star. यहां पे पी स्टार का मतलब है विदेशी कीमत स्तर से और पी जीरो का मतलब है घरेलू कीमत स्तर से। इसका मतलब जो ई होगा वो किसके बराबर होगा? वास्तविक विनिमय दर upon P star upon P. अब देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा, यहां पे जिस टर्मिनोलॉजी में हम दिखाने वाले हैं उस टर्मिनोलॉजी को समझने की कोशिश कीजिएगा। हम ये दिखाने वाले हैं कि भारत रुपए का, भारत यानी कि जो घरेलू करेंसी, भारत के रुपए की कीमत की कीमत डॉलर में, ये हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। इसका मतलब ये जो सौ रुपये है, मान लीजिए सौ रुपये जो है वो एक डॉलर के बराबर है, यानी कि हमने रुपीस के टर्म में डॉलर को दिखाया है। अब अगर मान लीजिए रुपीस जो है एक सौ बीस, सौ रुपये में आपको 1.2 डॉलर मिलना शुरू हो जाए, इसका मतलब ये हुआ कि जो रुपया है वो मजबूत हुआ है, मजबूत हुआ है, यानी कि एक तरीके से इसको एप्रिसिएशन बोलोगे एक्सचेंज रेट को बढ़ने को। एक्सचेंज रेट बढ़ने को एप्रिसिएशन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि अब आपको सौ रुपये में अब आपको 1.2 डॉलर मिलेगा। रुपया मजबूत होने की वजह से आपका जो एक्सपोर्ट है वो घटेगा, क्योंकि विदेशी आपसे कम खरीदेंगे, इंपोर्ट जो है वो बढ़ेगा और जो नेट एक्सपोर्ट है वो ओवरऑल कम हो जाएगा। कहने का मतलब बच्चों ये है कि अगर एक्सचेंज रेट में वृद्धि होती है, एक्सचेंज रेट बढ़ता है, तो एक्सचेंज रेट बढ़ने से जो एक्सपोर्ट है वो गिरेगा, इंपोर्ट जो है वो बढ़ेगा, ओवरऑल नेट एक्सपोर्ट घटेगा। यानी कि एक्सपोर्ट के बढ़ने से, सॉरी एक्सचेंज रेट के बढ़ने से जो हमारा नेट एक्सपोर्ट है उसमें कमी देखने को मिलती है। ये बात अपने दिमाग में रख लीजिएगा क्योंकि आने वाले वक्त में इसको यूज किया जाएगा। इसी तरीके से अगर रुपीस जो है सौ रुपये वो zero point eight dollar eight dollar का हो जाए, इसका मतलब ये हुआ कि अब सौ रुपए में अब आप कम वस्तु खरीद पाओगे, यानी कि रुपया कमजोर हुआ है। रुपया कमजोर होने का मतलब क्या है, मैं यही समझा देता हूं आप बच्चों को कि अगर एक्सचेंज रेट गिर गई, जैसे कि यहां पे दिखाया हुआ है, जिस टर्म में दिखाया हुआ है उस टर्म में आप समझिए, इसका मतलब ये हुआ कि इस केस में जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ेगा क्योंकि विदेशी हमसे ज्यादा खरीदेंगे, इंपोर्ट जो है वो घटेगा क्योंकि हम विदेशों से कम खरीदेंगे, और ओवरऑल नेट एक्सपोर्ट बढ़ जाएगा। इस बात को आप अपने दिमाग में रख लीजिएगा बच्चों। यही सारी बातें हमने यहां पे समझाने का प्रयास किया है और ये बताने का प्रयास किया है कि किस तरीके से एक्सचेंज रेट हमारे नेट एक्सपोर्ट को इन्फ्लुएंस करती है। अब हम बात करेंगे किस तरीके से मुंडेल फ्लेमिंग ने आईएसएलएम मॉडल की व्युत्पत्ति की। बेसिकली आपको याद रखना है कि किस तरीके से आईएसएलएम मॉडल जो है वो बनता है और आईएसएलएम मॉडल की जो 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 डेरिवेशन है वो मैं आपको करके दिखा देता हूं। लिखा हुआ है कि आईएसएलएम जो है, यानी कि आईएसएम, इसको अब हम IS star बोलेंगे, ठीक है। जो जो मुंडेल फ्लेमिंग है उसको हम IS star बोलेंगे ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये हम IS, उस वाले IS की बात नहीं कर रहे हैं। तो जब हम बात करेंगे IS वक्र की, IS star वक्र की, तो IS star वक्र विनिमय दर तथा आय के उन संयोगों को जोड़कर व्युत्पन्न किया जाता है जहां पर सामूहिक व्यय और जीडीपी समान है। विनिमय दर के घटने से, यानी कि एक डॉलर सौ रुपये एक डॉलर सौ रुपये जब एक डॉलर था उससे जब सौ रुपये एक जीरो पॉइंट एट डॉलर का हो जाता है तो इससे शुद्ध निर्यात में वृद्धि होगी।
परिणाम स्वरूप एग्रीगेट डिमांड में वृद्धि होगी और संतुलित आय का स्तर में वृद्धि होगी। देखिए मैं आपको अलग से डायग्राम बना देता हूं, अगर आपको कंसेप्टली आपको समझना है। समझना क्या है, देखिए दो बातें हैं, एक तो है एक्सचेंज रेट। सबसे पहले हम एक्सचेंज रेट से बता रहे हैं कि अगर मान लीजिए एक्सचेंज रेट में कमी होती है, एक्सचेंज रेट कम होने का मतलब है कि सौ रुपये जो है वो है एक डॉलर के बराबर। अब सौ रुपये मान लीजिए हो जाता है जीरो पॉइंट एट डॉलर का, तो एक्सचेंज रेट में कमी हो गई। इससे एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ेगा इंडिया का, क्योंकि विदेशी अब हमसे ज़्यादा सामान खरीदेंगे। इंपोर्ट जो है वो घटेगा, क्योंकि हम विदेशों से कम सामान खरीदेंगे, क्योंकि अब हमें कम सामान की वस्तु मिलेगी। ओवरऑल नेट एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ जाएगा, और ओवरऑल नेट एक्सपोर्ट बढ़ने से आपका जो एग्रीगेट डिमांड का लेवल है, क्योंकि एग्रीगेट डिमांड में क्या क्या चीज जुड़ी होती है, C plus I plus G plus N X, क्योंकि एन एक्स राइज कर गया है इसलिए आपका एग्रीगेट डिमांड का लेवल बढ़ेगा, और एग्रीगेट डिमांड लेवल बढ़ने से आपका जो जीडीपी का लेवल है वो बढ़ जाएगा। यानी कि एक्सचेंज रेट के गिरने से आपके जो जीडीपी का लेवल है वो बढ़ जाएगा। इस बात को डायग्राम के थ्रू हम दिखाते हैं और आपको IS curve को डेरिवेट करके दिखाते हैं। पहले ये बना लेते हैं, ठीक है जी, ध्यान से समझना बच्चों, ठीक है। मान लीजिए ये हमारी एक्सचेंज रेट है ई जीरो और ये हमारे नेट एक्सपोर्ट का लेवल है एन एक्स जीरो। अब मान लीजिए ये हमारी एग्रीगेट डिमांड का लेवल है ए डी जीरो, ये इनकम का लेवल है वाई जीरो, ये हमारा है वाई जीरो इक्विलिब्रियम लेवल, और ये हमारा है ई सॉरी हाँ ई जीरो। तो ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है ए, और मान लीजिए ये भी पॉइंट है ए। चलिए बी लिख देते, इसको क्या है ए स्टार बोल देते हैं, इसको एल बोल देते हैं, नाम में क्या रखा है। अब सपोज कीजिए कि आपके एक्सचेंज रेट गिरकर ई वन हो जाती है, तो इससे आपका नेट एक्सपोर्ट बढ़कर एक्स जीरो वन हो जाएगा, बी पॉइंट हो जाएगा। इसको जोड़ के से जो कर्व बनेगा उसको बोलते हैं नेट एक्सपोर्ट कर्व। और ये किसका फंक्शन है, ये फंक्शन है एक्सचेंज रेट का। इससे क्या होगा, अगर आपका एक्सचेंज रेट गिरने से नेट एक्सपोर्ट बढ़ता है तो इसका असर ये होगा कि आपका जो एग्रीगेट डिमांड का लेवल है बच्चों वो बढ़ जाएगा। एग्रीगेट डिमांड लेवल बढ़ने का मतलब है कि अब आपके पास में पहले से ज्यादा इनकम का लेवल होगा, इनकम का लेवल पहले से ज्यादा होगा, इसको बी स्टार बोल देते हैं। और इससे आपका यानी कि ओवरऑल आपका एक्सचेंज रेट गिरने से आपका इनकम का लेवल बढ़ गया। मतलब अपना ये वाला थर्ड हुआ, ये वाला फोर्थ हुआ, इसका मतलब फोर्थ का रिलेशन वन से बनाएंगे और ये जो कर्व बनेगा ये कहलाएगा हमारा I S star curve. बिल्कुल सिंपल सी बात है। इसका मतलब ये हुआ कि ओवरऑल हमारा जो I S star की जो, जो I S की शेप है वो वही वाली रहेगी। अगर हम यहाँ पे, जैसे हमने तो यहाँ पे एक्सचेंज रेट दिखाया है, अगर हम इंटरेस्ट रेट का डायग्राम बनाएं तो इंटरेस्ट का भी सेम असर पड़ेगा कि इंटरेस्ट रेट अगर गिरता है तो आपकी इन्वेस्टमेंट की जो डिमांड है वो बढ़ेगी और ओवरऑल जो I S curve है वो इसी तरीके का बनेगा। इनकी I S curve किस तरीके का बना वो आपने ऑलरेडी देख लिया, I S star curve हमारे बना दिया है। बात करते आगे हम एलएम कर्व की। तो बच्चों एलएम कर्व का एक्सचेंज रेट से कोई रिलेशन नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी बात समझ लीजिए। यानी कि एलएम कर्व उसी तरीके का बनेगा जैसा आपने पहले बनाया हुआ है, जैसा कि ये बनाया हुआ है इस तरीके का पॉजिटिव स्लोप में, क्योंकि जो एलएम कर्व है वो ओवरऑल डिसाइड होता है मुद्रा की मांग से और मुद्रा की पूर्ति से। तो मुद्रा की मांग तो ब्याज की दर से नेगेटिव रिलेटेड होती है, जैसा कि यहाँ पे दिखा रखा है, मुद्रा की मांग से नेगेटिव रिलेटेड होती है और मुद्रा की आपूर्ति बाहरी कारणों पर डिपेंड करती है। तो एलएम कर्व की डेरिवेशन उसी तरीके से होगी जिस तरीके से आपने क्लोज इकोनॉमी में एलएम कर्व डेरिवेट किया है। लेकिन अगर हम यहाँ पे विनिमय दर लिख दें तो विनिमय दर का कोई संबंध ना होने की वजह से एलएम कर्व इस तरीके का हो गया और ब्याज की दर लिखेंगे तो इस तरीके का बनेगा। यह बात आपको याद रखनी है। तीसरा होता है हमारा भुगतान शेष वक्र यानी कि बीओपी कर्व। बच्चों BOP curve can be positive, इस तरीके का भी हो सकता है, इस तरीके का भी हो सकता है और इस तरीके का भी हो सकता है। BOP curve perfect capital mobility के केस में इस तरीके का होगा, यानी कि यह बता रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट, जो डोमेस्टिक रेट ऑफ इंटरेस्ट है और जो वर्ल्ड इंटरेस्ट रेट है वो बराबर बराबर होता है, और अगर बराबर नहीं होता तो कैपिटल इस तरीके से आती और जाती है कि ये बराबर बराबर हो जाता है। इस तरीके का तब बनता है जब परफेक्ट कैपिटल इमोबिलिटी होती है, यानी कि किसी भी तरीके का पैसा विदेशों में इन्वेस्टमेंट नहीं किया जाएगा, ना विदेशी हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करेंगे ना हम विदेशों में इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो इस तरीके का डायग्राम बनेगा। पॉजिटिव तब बनेगा जब इम्परफेक्ट कैपिटल मोबिलिटी होती है, यानी कि जो रेट ऑफ है वो बराबर नहीं होता वर्ल्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट के। तो क्योंकि हम ओपन स्मॉल ओपन इकोनॉमी लेके चले हैं, क्योंकि हम परफेक्ट कैपिटल मोबिलिटी मोबिलिटी का एजम्पशन लेके चले हैं, इसलिए जब हम बीपी कर्व बनाएंगे तो इस तरीके का बनेगा, यानी कि जब हम बीओपी कर्व बनाएंगे तो इस तरीके का ही कर्व लेके चलेंगे। इस तरीके का भी सही माना जाएगा, कई बुक्स में इस तरीके का भी बीओपी कर्व बनाते हैं। वो तब होता है जब हम इम्परफेक्ट कैपिटल मोबिलिटी का एजम्पशन को लेके चलते हैं, और ये तब होता है जब परफेक्ट कैपिटल मोबिलिटी का एजम्पशन लेके चलते हैं। परफेक्ट कैपिटल मोबिलिटी का मतलब है कि जो वर्ल्ड इंटरेस्ट रेट है उसको हम इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते। विदेशों में पैसा ले जाने ले जाने के लिए देश के निवासी फ्री हैं। अगर विदेशों में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है तो सारा का सारा पैसा विदेशों में चला जाएगा, और अगर भारत में पैसा इंटरेस्ट रेट ज्यादा तो सारा का सारा पैसा भारत में आ जाएगा। तो किस तरीके से बच्चों मुंडेल फ्लेमिंग में इक्विलिब्रियम होता है वो मैं आपको जरूर समझाने का प्रयास करूंगा। देखिए दो बातें हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह कि आप यहां पे लिखते क्या हो। देखिए लिखते क्या हो, दो डायग्राम मैं आपको बना के दिखा रहा हूं, दोनों के दोनों सही हैं। एक डायग्राम का यूज हम आने वाले वक्त में करेंगे जब हम आपको फिस्कल और मॉनेटरी पॉलिसी का डिटेल कराएंगे। सबसे पहला तो IS curve इस तरीके का होता है, IS star curve, IS star curve इस तरीके का होता है। बिल्कुल सिंपल सी बात है दोनों ही केसेस में, चाहे आप यहां पे विनिमय दर लिखो, चाहे आप यहां पे ब्याज दर लिखो। यहां पे तो हमारा जीडीपी का लेवल आता ही आता है, लेकिन विनिमय दर के केस में एलएम कर्व इस तरीके का बनेगा और ब्याज दर वाले केस में एलएम कर्व इस तरीके का बनेगा। ये बेसिकली आपको याद रखना है। बीओपी कर्व यानी कि बैलेंस ऑफ पेमेंट कर्व इस तरीके का है, तो ये इक्विलिब्रियम कंडीशन हो गई। यहां पे गुड्स मार्केट का इक्विलिब्रियम है, वस्तु बाजार का इक्विलिब्रियम, मुद्रा बाजार का इक्विलिब्रियम और विदेशी ब्याज तीनों का एक साथ इक्विलिब्रियम हो रहा है इस वाले पॉइंट पर, और ये जीडीपी का लेवल है। मुंडेल फ्लेमिंग मॉडल में एक साथ तीनों का इक्विलिब्रियम किया जाता है, और अगर हम एजम्पशन ले रहे हैं तो यही बात यहां पे भी लागू हो रही है। लेकिन दोनों में क्या फर्क है? दोनों में फर्क यह है कि यहां पे हमने विनिमय दर लिखा है इसलिए इस तरीके का डायग्राम बना, यहां पे हमने ब्याज दर लिखी है इसलिए इस तरीके का डायग्राम बना। दोनों के डायग्राम सही है। जब हम फिस्कल पॉलिसी और मॉनेटरी पॉलिसी का इफेक्टिव दिखाएंगे तो दोनों में से किसी भी डायग्राम को यूज करें आपका कंक्लूजन वही रहेगा। लेकिन मैं आपको इस वाले डायग्राम का यूज करके बताऊंगा आने वाले वक्त में कि किस तरीके से मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी का इफेक्ट क्या रहता है, क्या रहता है, खासतौर पे तब जब आपकी विनिमय दर लोचशील हो और खासतौर पे तब जब विनिमय दर परिवर्तनशील हो। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से कंसेप्ट समझ में आया होगा। वीडियो को आगे हम कंटिन्यू करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.